कैसे हुई गैंगस्टर विधायक बने MukhtarAnsari की मौत? भाई का आरोप, खाने में दिया गया है जहर। आपको बता दें, जेल में बंद गैंगस्टर से नेता बने MukhtarAnsari की गुरुवार को उत्तर प्रदेश के बांदा के एक अस्पताल में मौत हो गई। वहीं गैंगस्टर के भाई का आरोप है कि उसे खाने में धीरे धीरे जहर दिया गया था। MukhtarAnsari के भाई और गाजीपुर से सांसद अफजल ने मीडिया से कहा है कि मुख्तार ने बताया था कि उन्हें जेल में जहर में जहरीला पदार्थ दिया गया था। ऐसा दूसरी बार हुआ है। लगभग 40 दिन पहले भी उन्हें जहर दिया गया था और हाल में ही 19 मार्च और 22 मार्च को ही उन्हें दोबारा ये जहर दिया गया, जिसके बाद उनकी हालत बिगड़ गई। हालांकि जेल अधिकारियों ने इन आरोपों से इनकार किया है और परिवार के अन्य सदस्यों ने भी आरोप लगाया है कि जेल में अंसारी को धीरे-धीरे जहर दिया गया था। वहीं MukhtarAnsari के बेटे UmarAnsari ने कहा कि मुझे प्रशासन की तरफ से कुछ भी नहीं बताया गया, मुझे मीडिया के जरिए इनकी जानकारी मिली, लेकिन अब पूरा देश सब सच जानना चाहता है। दो दिन पहले ही मैं उनसे मिलने आया था, लेकिन मुझे उन अनुमति नहीं दी गई। हमने पहले भी कहा था कि और आज भी कह रहे हैं कि धीमा जहर देने के आरोप के बारे में यही कहेंगे। और 19 मार्च को बता दें, रात में खाने में उन्हें जहर दे दिया गया था। हम कोर्ट में जाएंगे और इस बीच MukhtarAnsari के शव को पोस्टमार्टम के लिए बांदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल बांदा भेज दिया गया है। आपको बता दें, मंगलवार को पेट में दर्द की शिकायत के बाद उन्हें उत्तर प्रदेश के बांदा के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था। मंगलवार को छुट्टी के बाद उन्हें उत्तर प्रदेश की रानी दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में ट्रांसफर कर दिया गया था। आपको बताएं कौन है MukhtarAnsari. तिरसठ वर्षीय MukhtarAnsari उत्तर प्रदेश की मऊ सदर सीट से पांच बार विधायक रहे हैं, जिसमें से दो बार बहुजन समाज पार्टी के सीट से चुनाव लड़ा। फिर गंगा तट पर अपने गृह नगर गाजीपुर में प्रभाव उनका रहा है। ऐसे में वह 2005 से उत्तर प्रदेश और पंजाब के सलाखों के पीछे हैं। वहीं अंसारी के खिलाफ 60 से अधिक आपराधिक मामले पेंडिंग थे और सितंबर 2022 से उन्हें उत्तर प्रदेश की अलग-अलग अदालतों द्वारा आठ मामलों में सजा सुनाई गई थी और वह बांदा जेल में बंद थे। वहीं साल 2023 में एमपी एमएलए अदालत ने भाजपा विधायक कृष्णानंद राय की हत्या के लिए अंसारी को दोषी ठहराया और 10 साल के कैद की सजा सुनाई। वहीं 1990 में हथियार लाइसेंस प्राप्त करने वाले जाली दस्तावेजों के इस्तेमाल से संबंधित एक मामले में हैमस्टर को हाल में ही 13 मार्च 2024 को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। लेकिन ऐसे में अब MukhtarAnsari की कहानी खत्म हो गई है, तो उनका परिवार और विपक्षी पार्टियां, तमाम पार्टियां सीबीआई जांच की मांग कर रही हैं। अब ऐसे में देखना होगा कि क्या बीजेपी सरकार की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आती है, क्या कोर्ट सीबीआई का फैसला सुनाता है या फिर सीबीआई जांच होती है या नहीं, ये आने वाले समय में पता चलेगा।